गुड मॉर्निंग क्लास पिछले वीडियो में हमने टॉपिक स्टार्ट किया था सॉलिड शेप्स सॉलिड शेप्स में मैंने दो शेप्स के बारे में आपको बताया था। First cube and second cuboid इनके faces edge corner and examples के बारे में मैंने आपको बताया था और इसे ड्रॉ करना बताया था। आज मैं थ्री शेप्स की बात करूँगी। First cone cylinder and sphere और इसे मैं आपको ड्रॉ करना बताऊँगी एग्जाम्पल बताऊँगी और इनके फेसेस एज एंड कॉर्नर्स के बारे में बताऊँगी। इन तीन शेप्स के बारे में जानने से पहले आइए एक बार क्यूब एंड क्यूबॉइड को रिवाइज कर लें। फर्स्ट कल हमने जो ड्रॉ किया था वो था क्यूब। मैंने आपको बताया था कि जितनी भी थ्री डी शेप्स यानी सॉलिड शेप्स हम बनाते हैं वो प्लेन शेप्स की मदद से बनती है। प्लेन शेप्स जो हम पहले पढ़ चुके हैं, square, rectangle, circle, oval and triangle, इन्हीं की मदद से सॉलिड शेप्स बनती हैं। तो ये क्यूब स्क्वायर शेप की मदद से बना है। दो स्क्वायर्स को जोड़ के हमने ये बॉक्स बनाया। इसकी twelve lines, eight corners and six faces. Lines ये जो हमने ड्रॉ की थी, कॉर्नर्स जो फोर ऊपर, one two three four five six seven eight, faces जितनी जगह से ये दिख रहा था one two three four five and six. Example में मैंने आपको बताया था chalk box and ludo dice, और भी बहुत सारे एग्जाम्पल जो कि आपके आसपास होते हैं। सेकंड जिस शेप की मैंने बात की थी वो है क्यूबॉइड। ये रेक्टेंगल शेप की मदद से बना है, opposite sides are equal. Same cube की तरह यहाँ से हाँ भी मैंने दो रेक्टेंगल बनाए और उन्हें लाइंस को आपस में जोड़ दिया तो हमारा ये क्यूबॉइड बन के तैयार हुआ। देन इसके भी twelve lines, eight corners, one two three four five six seven eight, six faces, one two three four five and six, six faces. Example में मैंने बोला था duster, pencil box, book, copy, lunch box और बहुत सारे ब्रिक, ये सारे एग्जाम्पल क्यूबॉइड के थे। आज हम जिस शेप की सबसे पहले बात करेंगे वो है कोन। कोन एक, दिस इज कोन शेप. इस शेप में अगर मैं एग्जाम्पल की बात करूं या कुछ आपको रिमेंबर करने के लिए बोलूं तो आपको आइसक्रीम जो आप कोन लेके खाते हो पार्लर से, आइसक्रीम पार्लर से, वो इसी शेप में होता है। अपने बर्थडे पर जो आप बर्थडे कैप लगाते हो वो भी इसी शेप में होती है। क्लाउन या जोकर्स जो कैप लगाते हैं वो भी इसी शेप में होती है। और भी एग्जाम्पल मैं आपको बताऊंगी। कोन शेप नीचे से ट्रायंगुलर होती है और ऊपर सर्कल। तो इसके जो है दो फेसेस होते हैं, एक प्लेन और एक कर्व फेस, और एक कॉर्नर होता है। यानी चूँकि प्लेन फेस एक ही होता है तो इसकी लाइन वन होती है, कॉर्नर वन और फेसेस टू, यानी ये दो जगह से दिखाई देता है। अब हम देखेंगे ये ड्रॉ कैसे होता है। कोन ड्रॉ करने के लिए हम दो तरह से ड्रॉ कर सकते हैं। जैसे पहले वाले में मैंने ट्रायंगल पहले बनाए और सर्कल ऊपर, और अगर हम दूसरी तरह से ड्रॉ करें तो हम अपोजिट ट्रायंगल भी बना सकते हैं ऐसे, वन लाइन इधर, देन सेकेंड, और उसके बाद नीचे से से सर्कल, यहाँ पे कॉर्नर हो गया ये, ये इसका कर्व फेस हो गया यानी राउंड फेस। जैसे ही कर्व्ड हो गया उसकी लाइन नहीं होती है। दिस इज प्लेन फेस, क्योंकि जब आप कैप पहनते हो तो यही पार्ट आपके सर पर होता है। दिस इज कोन, इसका नेम है कोन एजेस, यानी मैं लाइन की बात करूं तो चूंकि मैंने प्लेन फेस वन बोला तो इसकी लाइन वन होती है। एच वन, फेस टू होते हैं, one and two, two faces होते हैं इसके। कॉर्नर वन। एग्जाम्पल में अगर मैं बोलूं तो joker's cap, birthday cap, funnel, softie जो आप आइसक्रीम लेते हो पाल-, आइसक्रीम पार्लर से, ये। अब मैं आपको इसके एग्जाम्पल दिखाती हूँ। अब चूंकि मेरे पास जोकर कैप और बर्थडे कैप नहीं है, बट मैंने इसे एक एग्जाम्पल लिखा है फनल, दिस कीप। घर में आपने इसे देखा होगा, मम्मी के पास या पापा के पास भी देखा होगा। इसमें से ऑयल पोर करते हैं और यहाँ से वो नीचे गिर जाता है, मम्मा बॉटल में ऐसे लगा के करती हैं। दिस इज फनल, इसे हिंदी में हम कीप भी कहते हैं। ये इसी तरह से नज़र आ रहा है ना।
ऊपर से और ये प्लेन पार्ट, जो पार्ट मान वॉल पर आ गया या मेरी इस कॉपी पर आ गया, दिस इज प्लेन फेस और जो ऐसे राउंड शेप में है दिस इज कर्व्ड फेस. तो फेसेस मैंने आपको कितने बोले, two, one plane and one curved. This is plane face, यहाँ से ऑयल जब हम डालते हैं तो यहाँ से नीचे जाता है। Then this is curved face क्योंकि इसकी कोई लाइन नहीं है। कॉर्नर ये नीचे वाला part, this is corner. Okay, अब चूंकि मेरे पास ना तो जोकर्स कैप है ना बर्थडे कैप, बट और ना ही सॉफ्टी, बट एक है एग्जाम्पल में ये। इसमें अक्सर हम मूंगफली वाले से भी पीनट्स वाले से लेते हैं, पीनट्स इसमें डाल के मुझे देता है, इसी तरह से बना होता है ना वो। और अगर मैं इसे सॉफ्टी की तरह पकड़ूँ तो ये ऐसे ही नज़र आती है ना सॉफ्टी, इसमें सॉफ्टी होती है। ये जो पार्ट नज़र आ रहा है ये कर्व्ड, दिस इज़ प्लेन, यहाँ पे हम सॉफ्टी रखते हैं, और ये कॉर्नर। और अगर मैं इसे इस तरह से बोलूँ तो आपने मम्मी को मैं मेहंदी लगाते देखा होगा, जब मम्मी लगाती तो ये कीप इसी तरह से लगाती है मम्मी, वो भी इसका एक एग्जाम्पल है। तो कोन एज वन जो plain part, faces two, one plane one curved and corner one. Example में joker cap, birthday cap, funnel, softie etcetera. इसके बाद जो नेक्स्ट एग्जाम्पल है वो है, शेप है, सॉरी, वो है सिलेंडर। इस शेप में अगर अभी आप देख रहे होंगे इसे और आपके हाथ में होगी आपकी पेंसिल और मेरे पास है मेरा स्केच पेन या पेन, क्लासरूम में मेरे पास होता है चॉक, आपके पास होगी आपकी पेंसिल, बिल्कुल इसी शेप में है, सिलेंड्रिकल। यहाँ से हम लिखते हैं, इधर से पॉइंट, दो पॉइंट हैं, बीच का पार्ट राउंड। जिस ग्लास में आप वाटर पीते हो या मिल्क पीते हो वो, जिसमें मम्मी चाय पीती हैं जिस कप में वो, या जो स्कूल आप बॉटल लेके जाते हो वो, ये सारे ही एग्जाम्पल इस सिलेंडर के हैं। वो सारे के सारे एग्जाम्पल सिलेंडर के हैं, यानी वो सिलेंड्रिकल शेप में होती हैं। इसके दो प्लेन फेसेस होते हैं, वन एंड टू। अगर मैं पेंसिल या पेन में दिखाऊं तो ये देखो वन एंड टू, यहाँ पे मैंने इसे पकड़ लिया, और एक कर्व्ड फेस होता है जो राउंड शेप में होता है, यानी जिसकी कोई लाइन नहीं होती। तो दो प्लेन फेस, तो जितने प्लेन फेस होते हैं उतनी ही लाइनें, यानी टू लाइंस। कर्व्ड फेस अगर मैं बोल रही हूँ तो लाइन नहीं है, कर्व्ड फेस की लाइन नहीं है। तो दो प्लेन फेस यानी टू लाइंस। जब आप ग्लास ऐसे रखते हैं तो ये वाला पार्ट जो है टेबल पे होता है और यहाँ पे ग्लास में ऊपर मिल्क होता है। तो ये दो प्लेन फेसेस हो गए और बीच का पार्ट कर्व्ड होता है। तो टू प्लेन फेस यानी टू लाइंस, और मैंने बोला वन कर्व फेस भी है, तो फेसेस हो गए इसके वन टू एंड थ्री। अब अगर आप अपनी पेंसिल को देखो या इस पेन को देखो तो कहीं पे भी दो लाइंस आपस में मिल रही हैं इस तरीके से कॉर्नर बनाते हुए नहीं मिल रही हैं। ऐसी कोई भी जगह नहीं है जहाँ पे ये कॉर्नर बना दो, इसका कॉर्नर नहीं होता, यानी कॉर्नर ज़ीरो। एग्जाम्पल में pen, pencil, chalk, glass, bottle, cylinder, can, ये सारे एग्जाम्पल इसी के हैं। अब हम इसे ड्रॉ करेंगे। इसे ड्रॉ करने के लिए स्ट्रेट लाइन खींचेंगे, देन एक और स्ट्रेट लाइन खींचेंगे और वन सर्कल नीचे और एक सर्कल ऊपर। ये है प्लेन फेस, ये भी है plain face, this is curved face. इसकी फेसेस कितने हो गए? One two and three, lines हो गई one and two, corner zero. Name इसका हुआ सिलेंडर। एजेस इसकी हुई two, one and two, faces three, one two and three, corner zero. Example में मैंने आपको बताया पेन, स्केच पेन, आपके पास आपकी पेंसिल और ग्लास बॉटल। एक और एग्जाम्पल मैं आपको दिखाऊंगी, ये एक क्रीम की बॉटल, ये भी सिलेंड्रिकल शेप में है। ये देखो, ये नीचे का पार्ट जो नीचे से दीवार पर है यहाँ, जिसमें ये क्रीम होती है, और ये बीच का पार्ट जो कि कर्व्ड है। तो लाइंस कितनी होगी? वन एंड टू, फेसेस कितने हो गए? One two and three, corner नहीं है। लास्ट जो सॉलिड शेप है हमारी वो है स्फेयर। इसे देखते ही आपको क्या याद आता है?
This one ball, football, marble, इसी शेप में है ना। स्फेयर यानी सब ओर से गोल, यानी इसका फेस कर्व्ड है। जैसे ही आप इसे यहाँ रखोगे यहाँ नहीं रुकेगी, देन ये नीचे चली जाएगी। स्फेयर यानी पूरा गोल, सर्कल नहीं। सर्कल होता तो वॉल पे यहाँ पे रुक जाता, सर्कल की मदद से बनता है, मगर ये स्फेयर होता है, यानी इसे हम जैसे ही नीचे रखते हैं ये ऐसे लुढ़क जाता है। स्फेयर एक ही फेस है कर्व्ड, इसलिए इसकी कोई लाइन नहीं, जीरो। चूंकि फेस लाइन नहीं तो कॉर्नर भी जीरो, फेस वन, जिधर से देखो एक जैसा नजर आता है। स्फेयर राउंड शेप। अब इसे ड्रॉ करने के लिए क्या करेंगे, कुछ नहीं, एक सर्कल बनाएंगे और उसके अंदर पूरी तरह से, क्योंकि सर्कल नहीं है तो हम हल्के से कर्व जो आपके फुटबॉल में होता है बना हुआ, उस तरीके से इसे बनाएंगे। This is curved face. मैंने आपको सर्कल में भी बताया था कि उसकी कोई लाइन नहीं होती, क्योंकि कहीं से भी शुरू और कहीं से भी खत्म। इसका नेम हो गया sphere, edge zero, corner zero, face one. इसके एग्जाम्पल में सबसे जो बेस्ट जो आपको याद रहेगा वो है बॉल, मार्बल, ग्लोब, फुटबॉल, ये सारे एग्जाम्पल इसी के हैं। तो आज हमने किन थ्री शेप्स की बात की? कोन, सिलेंडर एंड स्फीयर। इससे पहले हमने जो दो शेप्स की बात की थी वो थी cuboid and cube. I hope आपको अच्छे से शेप्स ड्रॉ करना आ गया होगा, इनके फेसेस एंड कॉर्नर समझ में आ गए होंगे। अगर आप अपने आसपास एग्जाम्पल्स को ध्यान से देखोगे तो आपको और भी बहुत सारे example plane and solid shapes के नज़र आएंगे और आप और अच्छे से इसे समझ जाओगे। Thank you.